Welcome back to DS classes. DS classes में क्लास 8 के स्टूडेंट का स्वागत है। This is me Deepika Sahu and आप सभी देखने वाले हैं प्रैक्टिस टेस्ट पेपर सेकंड के सेकंड पार्ट को। सो जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स को, ये वीडियो डल चुकी है। सो मैंने यहाँ तक आपको सब दिखा दिया था, मतलब बता दिया था, और आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में link दे रही हूँ, तो आप लोग चेक कर लीजिएगा, ठीक है। So answer any three of the following question in 2 2 2 3 sentence each. 2 2 से मतलब 2 2 नहीं है, मतलब 2 या 3 सेंटेंस में आपको इसके आंसर देने। So what did the villagers do when the contractor choose another forest? Contractor ने, मतलब जो विलेजर्स थे, जो गांववासी थे, उन्होंने क्या किया जब दूसरा चूज कर लिया था कॉन्ट्रैक्टर, ठेकेदार ने फॉरेस्ट को। सो देखिए, the entire village and women, all old and young, began to march in procession. They carried a drum and trumpet and banners with message like chop me not the tree and kill us first before a cut single tree. So उनने बैनर मतलब बैनर बना लिया था, ट्रम्पेट बजाते थे, ड्रम बजाते थे। ट्रम्पेट मतलब वो सुराही जैसी होती ना, वो ऐसे टाइप की होती है, ऐसी टाइप की होती है। सो वो तो ये सारी चीज़ें वो करने लगे थे और मतलब जिससे कि इस जन आंदोलन से शायद वन की कटाई रुक जाए, और शायद नहीं रुक भी गई थी। सो सेकेंड है, describe the last space mission of Kalpana Chawla. बताइए कल्पना चावला का लास्ट स्पेस मिशन क्या था। चलिए देखते हैं। देखिए उसमें तो नहीं दिया था तो मैंने इसको बुक में से ही ले लिया है कि हर लास्ट मिशन, या नेक्स्ट की जगह पे आप लास्ट लिख दीजिएगा। Her last mission will be the in the same shuttle Columbia. The flight is called STS-107. I will take off on, यहाँ पर आई की जगह सी भी लिख सकते हैं आप, SHE। She will take off on 16 January 2003. Will be mission dedicated to science and research. We hope perform a number one of scientific experiment in space. So ये इसका आंसर है। अभी अगर हम थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो ये रहा आपका थर्ड क्वेश्चन कि how did the king in the story Measure for Measure realise mistake. जो राजा थे उनको अपनी गलती का मिस्टेक कैसे मतलब पता चला कि उन्होंने गलती की। तो Tenali Raman asked the king if an artist can become a chief minister, can't carpenter become a cook. एक कलाकार जब मिनिस्टर बन सकता है, मुख्यमंत्री के पद पर बैठ सकता है, तो क्या एक बढ़ई खाना नहीं बना सकता? उसे खाने के लिए नहीं रखा जा सकता? And the king at once realise his mistake. और राजा वैसे ही समझ गए, उन्हें एहसास हो गया उनकी गलती का। चलिए देखते हैं आगे क्वेश्चन और क्या था। एक और क्वेश्चन है कि how are human beings responsible for causing floods, मतलब कि फ्लड्स के लिए जो ह्यूमन बीइंग्स हैं, इंसान है, वो कैसे रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, उत्तरदायी हो सकते हैं। तो इसका आंसर है, देखिए बड़ा छोटा सा आंसर है, by deforestation, faulty dam construction and breach in embankment. So मतलब कि वनों की कटाई करके, डैमों को क्षतिग्रस्त करके, कंस्ट्रक्शन करके उनका, और उसके बाद तटबंधी इलाकों को नुकसान पहुंचाकर हम क्या कर सकते हैं, फ्लड का कारण बन सकते हैं, बाढ़ का कारण बन सकते हैं। चलिए इसका एक और है question 4, answer the 3 question the following question. आपको क्या करना है, आंसर करना है नीचे के 3 क्वेश्चन में से 3 करने हैं। तो अपन इसमें से कौन सा नहीं करेंगे, इनमें से अपन नहीं करेंगे ये वाला, ठीक है। What does the poet mean by adding a little sunshine to the world? Adding a little sunshine in the world या टू the world, तो इसमें जो कवि है उनका मतलब क्या है, वो क्या बताना चाह रहे हैं, चलिए देखते हैं। By adding a little sunshine to the world mean to help the others to live little better. लोगों की या दूसरों की मदद करना या लोगों की ज़िंदगी में खुशियाँ भरना और उनके जीने के तरीके को थोड़ा और बेहतर बनाना ही एडिंग अ लिटिल सनशाइन का मीनिंग है। यहाँ वो लोगों के जीवन में खुशियाँ भरने को बोल रहे हैं कि थोड़ी सी और रोशनी भरना है, बस that's it. Question क्या था आपका? थर्ड है, what do the balloons look like in the sky, कि बलून कैसे लग रहे हैं आसमान में। चलिए देखते हैं इसका आंसर। सो आंसर is कि the balloons look like pretty in the sky, मतलब कि जो बलून है वो कैसे लग रहे हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं आसमान में। चलिए आगे देखते हैं। ये what does the balloon man hold, balloon man क्या होल्ड कर रहे हैं, चलिए देखते हैं इसका answer. The balloon man hold a lovely bunch of balloons. तो बलून मैन जो है वो दिन भर क्या होल्ड करके रखता है, लवली बंच ऑफ बलून, मतलब बलून का एक बहुत सुंदर सा बंच, झुक्का, मतलब कि बहुत सारे बलून का। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है, write any 4 line of a poem you have read. आपने कोई poem पढ़ी है जिसकी 4 लाइन आपको बतानी है। सो भाई मैंने पढ़ी है the balloon man, class सॉरी lesson 10 की। Some day perhaps he will let them go and we shall see them sailing high and stand and watch them from below, they would look pretty in the sky. तो वो बोलते हैं कि शायद कभी कुछ दिन या कभी वो उनको छोड़ देगा, तो वो इसका में क्या करेंगे, सेलिंग करेंगे, तैरेंगे, घूमेंगे, है ना, बहुत ऊपर। And stand and watch them, खड़े होकर उन्हें देखने के लिए ऊपर से, मतलब नीचे से ऊपर की तरफ देखने के लिए, they would look very pretty in the sky, और वो बहुत सुंदर लगेंगे आसमान में। तो ये लाइन आप लिख सकते हो। इसके अलावा भी आप lesson 1 अनदर चांस की, इसके बाद आप lesson 5 miser and his gold उस पर से भी लिख सकते हैं। सिर्फ आपको 4 लाइन देनी है, तो आप कोई सी भी आपको जो फेवरेट है वो लिख देना। चलिए आगे देखते हैं। Read the following passage carefully. इस पैसेज को केयरफुली पढ़ो और इसके आंसर दो। हमेशा बोलती हूँ पैसेज सॉल्व करने का क्या तरीका होता है बच्चों, सबसे पहले क्वेश्चन पढ़िए, फिर उसके बाद आंसर करिए। Who was Kabir? Who was Kabir? तो चलिए अधिकतर आंसर फर्स्ट में ही मिलता है। Kabir grow up in a Muslim family. Kabir कौन था? एक मुस्लिम लड़का था जो ग्रो हुआ था मुस्लिम फैमिली में। तो फर्स्ट आंसर यही होगा आपका। ठीक, अभी सेकंड की बात करते हैं कि what did he teach, उसको मतलब वह क्या सिखाता था? वह सिखाता था कि he taught everyone to love God. तो इसका छोटा सा आंसर है, ठीक है। थर्ड का देखेंगे कि what did the people and emperor, मतलब जो सम्राट थे वो गेट एंग्री एट कबीर, मतलब वो गुस्सा क्यों हुए। तो देखना है आप यहाँ से लिखना पहले तो कि the people and emperor got, यहाँ पर ये डिड हटता है तो गॉट लग जाएगा, मतलब GOT, ठीक है। एंग्री एट कबीर because आपको लगाना पड़ेगा क्योंकि हम क्योंकि करके ही कोई बात करते हैं। Because they heard a voice from the sky, ये फोर्थ का यहाँ से इसका answer. He always said Kabir the child of Allah and Ram, इसलिए वो सब लोग उससे गुस्सा होते थे। क्या भगवान दोनों के दोनों भगवान अपने नहीं हो सकते हैं क्या यार, ऐसा क्यों करा उसके साथ। What did the Muslim and Hindus want to do when the Kabir died? Muslim और जो हिंदू थे वो उसके साथ क्या करना चाहते? So they took the cover of found, यहाँ देखिएगा यहाँ, when Kabir died the Muslim want to bury his body but the Hindus want to burn it. कुछ जो मुस्लिम थे वो उसको दफनाना चाहते थे और जो हिंदू थे वो उसको जलाना चाहते थे, ठीक है। तो ये यहाँ से यहाँ तक आप लिख लीजिएगा। इसके बाद अगर हम फिफ्थ देखेंगे कि how was the dispute resolve, मतलब वो उलझन कैसे सॉल्व हुई, तो देखेंगे आंसर।
जहाँ यहाँ से लिख देना है आप लोग, there was a big dispute over this, या फिर आप ये लिखना कि पहले इतना क्वेश्चन लिख लेना कि the dispute resolved, इतना लिखा आपने। Was they heard a voice from the sky, take the cover off the body. They took the cover off and found only some flower under it, not Kabir's body. बस इतना ही करना है आपको। इसके बाद कुछ आंसर और देने आपको इसके से ट्रू और फॉल्स। तो कबीर डिडंट लर्न संस्कृत, कबीर को संस्कृत आती थी कि नहीं आती थी, कि नहीं आती थी बताइए, आती थी या नहीं आती थी बताइए बताइए। अभी पढ़ा ही नहीं है तो आती थी और क्या नहीं आती थी। ये देखिए उसको संस्कृत भी आती थी और पेरिजन भी आती थी। तो यहाँ पर यस आएगा, जिसने भी लिखा है गलत, बिल्कुल गलत लिखा है। The emperor order the soldier to throw Kabir into the river. हाँ ये सही है क्योंकि मैं इसको प्रूफ कर सकती हूँ। देखो आपको बताती हूँ कि जो एम्परर था ना, उसने गुस्से में ऑर्डर दिया था कि soldier throw Kabir into the river. ठीक है, तो ये आंसर सही है। इसके बाद देखेंगे टिक the correct answer, आपको करेक्ट करना है। The word dispute means fight ही है। वो जो उलझन थी उन दोनों की, उन लोगों की लड़ाई थी हिंदू और मुस्लिम की, कि जलाया जाए या दफनाया जाए, तो इसका मतलब तो फाइट ही हुआ ना। Give the second from the following words with the help of the story. Teach की सेकेंड फॉर्म होती है भाई टॉट, और ट्राई की ट्राइड। ठीक है, अभी मैं इसको इसमें भी बता दे रही हूँ, TOUGHT taught. देखिए आप पहले इसमें देख लीजिएगा, नहीं तो बोलेंगे दीदी आप खुद मन से क्यों बता रहे हो। ये देखिए ये इसकी टॉट है और इसमें ट्राइड भी होगा, आप एक बार देख लेना, ना मिले तो फिर ये देखिए ये इस ट्राई की है और ये जो है वो टीच की है। ठीक है, तो ये आप लोग खुद से लिख लीजिएगा। चलिए अब आगे का देखते हैं। ये तो हो गया अपना, अब अपन को ये और करना है। सो इसमें से क्या करें भाई बताइए। मैंने ये किया है कि write a letter to your father to send you rate I mean 500 rupees as you have to pay your fees and buy some books and stationery. ठीक है, आपको आपके पापा से कितने पैसे मांगने हैं, 500 रुपये मांगने हैं। सो सबसे पहले एड्रेस डाल दीजिए, सिटी नेम डालिए और डेट डालिए। ये तीन चीज़ कंप्लीट किए। फिर आप लिखिए my dear father. ठीक है, I am quite well here, मैं यहाँ पर बिल्कुल ठीक हूँ। And hope that all the member of our family well be quite well. मतलब कि वो जो हमारे मतलब, और आशा करता हूँ कि हमारे घर के सदस्य आप सभी भी ठीक होंगे। फिर इसके बाद आपको बोलना है, क्या बोलना है, My study are going well, also my teachers are satisfied with my work. मेरी स्टडी, मेरी पढ़ाई यहाँ पर बहुत अच्छी चल रही है और मेरे जो सारे अध्यापक हैं, शिक्षक हैं, वो भी मुझसे संतुष्ट हैं, मेरे काम से संतुष्ट हैं। I hope to secure good mark in the board examination as you know. So वो बोलता है कि मैं आशा करता हूँ कि मेरे मतलब जो बोर्ड एग्जामिनेशन होंगे उसमें अच्छे मार्क्स आए, अच्छे नंबर आए। एज you know, जैसे आप जानते हैं, the price are gone up, therefore kitchen expensive, washing charges and are prices. मतलब जैसे कि आप जानते हैं कि जो सारे प्राइजेज हैं, सभी चीज़ की कीमत है वो बढ़ती जा रही है। किचन एक्सपेंसेस, वॉशिंग चार्जेस के लिए and prices of stationery have increased. सभी चीज़ों की मतलब जो है पैसा जो है वो बढ़ता जा रहा है। I have to pay the board exam fees, मुझे बोर्ड एग्जामिनेशन की फ़ीस भी पे करनी है। And also I want to purchase, और मैं इसके अलावा भी क्या परचेज करना चाहता हूँ, सम गाइड बुक। तो इसके अलावा भी मुझे कुछ किताबें, महंगी किताबें खरीदनी है। So I have urgent need 500 rupees, और मुझे अर्जेंट इसीलिए मुझे तत्काल में 500 रुपये की ज़रूरत है। Please send early by money order with love. So मुझे जल्द से जल्द 500 रुपये सेंड करने की कृपया करें मनी ऑर्डर से। फिर इसके बाद बोलता है कि with love and best regard to you and mama, और मुझे मतलब मेरा रिगार्ड दीजिएगा मम्मी को और आपको भी, और your loving दीप, आपका नाम जो भी आप मेंशन कर दीजिएगा, ठीक है। अभी आगे एक मिनट और देख लीजिएगा। देखिए इसमें एक क्वेश्चन दिया था ये, write an essay on any one of the following topics. तो मैंने इसमें अब विजिट टू कान्हा किस लिए लिया है, इसमें आप कोई भी ले सकते हैं। और इसमें एक आइडिया दूं, चारों में से कोई सा भी लीजिए, पूरे क्वेश्चन आंसर लिख दीजिए, बन जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन आंसर में हम उसका सब लिखते हैं। यहाँ से देखिएगा, the natural screen, jungle life, wild animal and birds can be seen at Kanha beside animals. इसके बाद ये भी लिख दीजिएगा कि the tourist attract the natural scenery life, wild animals and birds. इसके बाद ये लिखिएगा कि Bagheera log huts type there at a Kanha, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें लिख दीजिएगा और यहीं पर आपके का मतलब क्वेश्चन को विराम दीजिएगा, टॉपिक को विराम दीजिएगा। सो आपको 100 में से मतलब जैसे कि मैं बोलूँ 4 नंबर का आया है तो आपको 4 में से 4 ही नंबर मिलेंगे। I hope आप लोगों को प्रैक्टिस टेस्ट पेपर सेकंड का part 2 समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करें। Bye bye, thank you for watching.